हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-12th Chemistry Ncert में Chapter-6 चल रहा बच्चों, जिस चैप्टर का नाम है हैलोएल्केन तथा हैलोएरीन, जिसमें आज हम बात करेंगे क्लोरोफॉर्म बनाने की विधि में प्रयोगशाला विधि, जो कि काफी महत्वपूर्ण है। प्रयोगशाला में क्लोरोफॉर्म बनाते समय या तो हम एथिल अल्कोहल ले सकते हैं या तो एसीटोन ले सकते हैं बच्चों, दोनों के मदद से क्लोरोफॉर्म बन जाएगा। तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, मैं गारंटेड कहता हूं आपसे याद हो जाएगा। क्लोरोफॉर्म बनाने के लिए हमें क्या-क्या लेना पड़ता है बच्चों? सबसे पहले हम ब्लीचिंग पाउडर, ब्लीचिंग पाउडर मतलब CaOCl2, ठीक है। ब्लीचिंग पाउडर को जल के साथ मिला करके लुगदी बनाते हैं। लुगदी मतलब पेस्ट बच्चों। अब इसके बाद जैसे हमने ब्लीचिंग पाउडर और जल को मिला करके एक लुगदी बनाया और उसमें फिर पानी मिलाते हैं, ब्लीचिंग पाउडर और हल्का पहले जल मिलाया और लुगदी बनाया, फिर जल मिला करके एक फ्लास्क में रख दे बच्चों। ये फ्लास्क है, देखिए गोल पेंयुक्त फ्लास्क है। और इसके बाद इसमें लगभग 25 ml, जैसे मान लीजिए 200 ml जल हमने मिलाया है, क्योंकि 100 ग्राम ब्लीचिंग पाउडर लेते हैं और उससे दुगना जल मिलाते हैं, और जितना ब्लीचिंग पाउडर लेते हैं उसका 25%, 25 ml हम क्या लेते हैं बच्चों, एथिल अल्कोहल। और फिर इसको क्या करते हैं, गर्म करते हैं, बालू ऊष्मक में रखकर गर्म करते हैं। बालू ऊष्मक का मतलब क्या होता है? बालू ऊष्मक का मतलब यह होता है बच्चों, जैसे एक पात्र है, ठीक है, जैसे मान लीजिए चादर का ही पात्र होगा, उसमें बालू रखा रहता है और नीचे से जब गर्म करते हैं तो डायरेक्ट जो लौ है यानी जो हीट है वो कांच के फ्लास्क पे नहीं पड़ता। पहले बालू गर्म होता है और इसके बाद बालू के ऊष्मा इस कांच पे पड़ता है, जिससे फ्लास्क चटकने या टूटने का डर नहीं रहता है। नहीं तो डायरेक्ट यदि आप शीशा को गर्म करो तो वो टूट जाता है बच्चों, क्योंकि उसका अंदर वाला भाग जो है प्रसार नहीं होता, लेकिन जहां पर ताप पड़ता है तो प्रसार होता है, अचानक टूट जाता है। लेकिन जब धीरे-धीरे करके कोई चीज गर्म होता है तो टूटता फूटता नहीं है। तो गोल पेंयुक्त फ्लास्क को हम बालू ऊष्मक में रखकर गर्म करते हैं और गर्म करते हैं बच्चों तो सिंपल तरीके से हमें क्या मिल जाता है, क्लोरोफॉर्म मिल जाता है, जिसमें कुछ जल की मात्रा रहती है। और बच्चों उसमें जैसे NaOH विलयन में डालकर कैल्शियम क्लोराइड के साथ मिला, मतलब, अ, उसको सुखाकर और आसवन के बाद हम क्लोरोफॉर्म को अलग कर लेते हैं। वो सिस्टम है, हम धीरे-धीरे सारा समझाएंगे, लेकिन थोड़ा आप समझिएगा कि लगभग हम बच्चों कितना 100 ग्राम, लगभग हम 100 ग्राम ब्लीचिंग पाउडर, देखिएगा स्टेप यदि आपको क्लियर रहेगा तो आसानी से कोई भी चीज समझ पाओगे। 100 ग्राम हमको लेना बच्चों क्या, ब्लीचिंग पाउडर। ब्लीचिंग पाउडर मतलब CaOCl2 और इसमें हल्का जल मिला करके ठीक है, हल्का जल मिला करके क्या बनाते हैं बच्चों, लुगदी बनाते हैं। क्या, लुगदी बना लिए, हल्का जल मिला करके लुगदी बना लिए। फिर इसमें 200 ml दुगुना 200 ml, पहले हमने 100 ग्राम ब्लीचिंग पाउडर लिया, 200 ml H2O फिर से मिलाया, और फिर बच्चों इसमें 25 ml, फिर 25 ml हमने एथिल अल्कोहल ऐड किया। एथिल अल्कोहल मतलब C two H five O H. और फिर इस पूरे चीजों को लेकर के हमने गोल पेंदुत फ्लास्क में रख करके किसमें रखा बच्चों, वालु ऊष्मक में रखा। और जब रासायनिक अभिक्रिया होती है तो क्लोरोफॉर्म मिल जाता है। जैसे यहां से देखो क्लोरोफॉर्म और जो जल का अणु है वो वाष्पित होकर के ग्राही पात्र में जाता है, यहाँ गया ग्राही, लेकिन उसके पहले शीतलक लगा रहता है। शीतलक का काम क्या होता है? शीतलक का मतलब यह होता है कि जैसे यहां पे गर्म हुआ तो बना हमें क्या बच्चों, हमारे पास मिल गया जल और क्लोरोफॉर्म, दो यहाँ पे पदार्थ मिलते हैं जो बाष्प के रूप में ऊपर उठते हैं। बाष्प के रूप में ये शीतलक से होकर जाते हैं। तो जब ठंडा होता है, जैसे कोई पदार्थ बाष्प की अवस्था में है तो जो ठंडा होता है बच्चों तो द्रवित हो जाता है, जिसे ग्राही पात्र में एकत्रित कर लेते हैं। पूरा इसका मैकेनिज्म समझाऊंगा, चिंता ना करें, एक एक स्टेप समझाऊंगा। इसकी समीकरण आप लोग हेडिंग लगाएं। समीकरण में पहला जो पार्ट था बच्चों हमने लिया था ब्लीचिंग पाउडर। देखिएगा इसमें जितने भी समीकरण है पूरा कंप्लीट कराऊंगा। पहला जो समीकरण है बच्चों हमने लिया ब्लीचिंग पाउडर, यानी प्रथम पद में विरंजक चूर्ण जो है जल से क्रिया करके, विरंजक चूर्ण सूत्र होता है C A O C L two. अब क्रिया समझिएगा, हिंदी लिखना कैसे है वो सारा चीज हमें है ना लास्ट में मिल जाएगा, चिंता ना करें। कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, या बच्चों आप लोग यदि अभी तक मान लीजिए केमिस्ट्री का नोट्स नहीं लिए हैं तो सौ रुपए चार्ज है, नोट्स ले सकते हैं। ऑल चैप्टर के नोट्स मिलते हैं प्रॉपर रूप से, hand written notes. Contact number है छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। हमेशा बच्चों को कहता हूं कि पढ़ाई के साथ साथ एक प्रॉपर नोट्स की जरूरत होती है, जो कि Shiv Coaching Classes के माध्यम से प्रोवाइड किया जाता है, मात्र सौ रुपए में ऑल चैप्टर, तो नोट्स जरूर ले लें। तो ये हमने ब्लीचिंग पाउडर ले लिया है और इसमें हल्का जल मिलाया भाई जब, है ना, तो जल मिलाया बच्चों तो ये सिंपल है, क्या बनाता है जानते हो, ये जैसे H टू ओ टूटता है तो H और OH में टूटता है, और कैल्शियम OH को ले लेगा भैया, OH को ले लेगा तो CaOH का होल ट्वाइस बनाएगा। कहोगे सर एक और ऑक्सीजन कहां से, यहां से, और जो Cl2 है ये क्लोरीन गैस निकल जाता है। यानी पहले स्टेप में विरंजक चूर्ण जल से क्रिया करता है तो क्लोरीन अलग कर देता है। अब यही क्लोरीन बच्चों मुख्य फसाद का जड़ है, यही रासायनिक अपक्रिया संपन्न कराने में मदद करता है। देखिएगा बच्चों, ठीक है। तो दूसरे स्टेप में हमने लिया था बच्चों क्या, पहले हमने कहा कि कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड इसमें जल मिला दिया, ये क्रिया हुई। अब 25 एम एल एथिल एल्कोहल लिया है। एथिल एल्कोहल का सूत्र कोई बताएगा, C H three C H two O H, ये है एथिल एल्कोहल। और भैया यही क्लोरीन पूरे जंग के फसाद का जड़ है, मतलब यहां पे अभिक्रिया संपन्न कराने के लिए मददगार है। अब बहुत सिंपल है, थोड़ा समझना बच्चों, कुछ भी नहीं है। यहां से दो एच निकलता है, दो एच निकलेगा, दो एच निकल जाएगा सिंपल। तो क्या बचेगा जरा ध्यान देना, C H three C H O बचेगा और दो एच जो है वो सी एल टू को लेकर के टू एच सी एल बना लिया। और सी एल यही तो चाहता था कि भाई तुम पर ही हम अटैक करेंगे, तुम्हारे अंदर से ही, कलेजा से ही हम तुम्हारे जान को निकालेंगे, और वही हो गया। अब भाई कोई बात नहीं है, ये हमारा बन गया एसिटल्डिहाइड। तीसरे पद में अब ये शांत नहीं बैठा क्लोरीन, इतना खतरनाक है, इतना शातिर है कि ये जो एसिटल्डिहाइड हुआ ना, बोला भैया अभी तेरे अंदर के हाइड्रोजन को और मैं झटका मारूंगा, सी एल टू। तो देखना बच्चों यहां पे तीन हाइड्रोजन दिख रहे हैं, तो तीनों, पहले इस कार्बन के दो हाइड्रोजन को धक्का मारा, अब इस कार्बन पर अटैक कर दिया और बोला तेरे से तीनों क्लोरीन को, सॉरी तीनों हाइड्रोजन को निकाल दूंगा और तीन क्लोरीन जोड़ दूंगा। जब तीन हाइड्रोजन निकलेगा तो तीन एच सी एल और तीन सी एल, तीन सी एल, छह सी एल, तो यहाँ पे छह सी एल टू कर दिया हमने। क्लोरीन कितनी ताकत थी बच्चों, पहले इस कार्बन के साथ दोनों हाइड्रोजन को धक्का मार दिया, फिर इस कार्बन के तीनों हाइड्रोजन को धक्का मार दिया। यही कहलाता हमारा बच्चों क्लोरल, ठीक है, ट्राई क्लोरो एसिटल्डिहाइड। ये एसिटल्डिहाइड था, ये ट्राई क्लोरो एसिटल्डिहाइड। बस अब इतना सिंपल है ना, यही आपका जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड था ना, इससे क्रिया करेगा भाई। क्लोरीन को मारते मारते भाई देखो यहां से क्लोरीन को धक्का मारा तो क्लोरीन ने बोला चलो आने वाले को हम धक्का मारेंगे, तो उन्होंने एल्कोहल को धक्का मारा और यहां तक बनाया। अब ये जो बन गया, क्लोरीन का तो काम खत्म है। अब ये कैल्शियम जो हाइड्रोक्साइड है इसके साथ क्रिया करता है बच्चों, और क्या बना देता है, तो बनाता है आपका क्लोरोफॉर्म। तो करा दो भैया अभिक्रिया। चलो चौथे नंबर पे अभिक्रिया कराते हैं। तो भाई साहब हमारे पास कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है सी ए ओ एच, देखो ठीक है, और ये क्लोरल है बच्चों, इसका दो भाग ले लो, C C L three C H O, C C L three C H O. अब बच्चों सिंपल है, देखिएगा क्लोरोफॉर्म का सूत्र होता है C H C L three, तो एच बस की जरूरत है और यहाँ सी एल थ्री ऑलरेडी है, तो यहां से भी एच है बच्चों और सी सी एल थ्री यहां भी है, तो C H C L three C H C L three यहां से मिल चुका है, तो बना two C H C L three, ठीक है बच्चों। और यहां पे जो कैल्शियम है तो ये कैल्शियम है, और क्या बचा सी ओ ओ एच, मतलब सी ओ ओ एच का होल ट्वाइस। बस कैल्शियम फॉर्मेट है बच्चों, ये कैल्शियम फॉर्मेट है, ठीक है, वही चीज है यहाँ पे, कंफ्यूज मत होना, नहीं तो कह दो सर ये क्या बना दिया आपने, बुक में तो हमारे नहीं है, बुक में ऐसा था, कैल्शियम है, ओ ओ सी एच है, ओ ओ सी एच है, तो वही चीज है, परेशान मत होना, ये वही चीज है बच्चों, ठीक है। तो स्टेप बाय स्टेप हमने आपको समझाया। तो सबसे पहले विधि में लिखेंगे आप लोग, देखिए, लगभग 100 ग्राम ब्लीचिंग पाउडर को थोड़ी सी जल मिलाकर लुगदी बनाकर उसे 200 ml जल में मिलाकर एक फ्लास्क में रख लेते हैं। जिस बच्चे को नोट्स लेना है नोट्स ले सकता है, नहीं तो यहाँ से स्क्रीनशॉट भी बना करके नोट्स बना सकता है ना भाई, स्क्रीनशॉट ले लो, नोट्स लिख लो, है ना। जिसमें 25 एम एल एथिल अल्कोहल या एसीटोन मिलाते हैं। हम एथिल अल्कोहल मिलाकर काम कर रहे हैं, एसीटोन नहीं मिलाए बच्चों, एसीटोन मिलाते हैं। बालू उष्मक पर फ्लास्क जमाकर आसवन किया जाता है तो ग्राही फ्लास्क में जल और क्लोरोफॉर्म की दो सतह मिलती है। ये आपका क्लोरोफॉर्म और जल है, तो दो सतह मिल जाती है बच्चों, ठीक है। क्लोरोफॉर्म को पृथक्कारी क्रीप की सहायता से अलग कर लेते हैं, मतलब उसको क्लोरोफॉर्म अलग करते हैं और फिर इसको जल से धोते हैं। कैल्शियम क्लोराइड NaOH विलयन में डालते हैं, फिर जल से धोते हैं, फिर Ca calcium chloride से द्वारा सुखाते हैं, फिर आसवन के द्वारा क्लोरोफॉर्म प्राप्त कर लिया जाता है। मतलब एक लंबी प्रोसेस है। यहाँ पे जो मिला वो जल और क्लोरोफॉर्म का सतह है, इसको भी अलग करना है बच्चों, ठीक है। ये विधि है बच्चों। बाकी रासायनिक समीकरण का क्रम आपको बता ही दिया है, कोई दिक्कत होना नहीं चाहिए। और यदि आपको पूरा हिंदी लिखना है तो लिखते भी चलें। जैसे देखो पहले हमने क्या कहा कि पहले विरंजक चूर्ण को जल से क्रिया कराया बच्चों, तो ये बना क्लोरीन निकला। क्लोरीन फिर हमारे एथिल अल्कोहल के साथ क्लोरीन क्रिया किया तो आपका एसिटल्डिहाइड बनता है। फिर एसिटल्डिहाइड बच्चों क्लोरीन, जो एसिटल्डिहाइड वो क्लोरीन से क्रिया करके क्लोरल बनाता है। फिर अगले स्टेप में बच्चों जो क्लोरल होता है, क्लोरल जो होता है वो क्लोरोफॉर्म बनाता है। ये प्रक्रिया मैंने आपको समझा दिया, कोई दिक्कत है नहीं इसमें, होना भी नहीं चाहिए आप लोगों को दिक्कत। बस भाई साहब क्लोरोफॉर्म बनाने की प्रयोगशाला विधि आप लोग एक दो बार अच्छे तरीके से माइंड में फीड करेंगे कि हमने क्या क्या बताया था कि 100 ग्राम ब्लीचिंग पाउडर लिया, थोड़ा सा जल मिलाकर लुगदी बनाए, फिर 200 सौ एम एल पानी मिला दिया, और फिर बच्चों इसमें या 25 एम एल हमने एथिल अल्कोहल लिया या एसीटोन मिला दें, फिर इसको बालू उष्मक युक्त, बालू उष्मक युक्त फ्लास्क में रख करके गर्म किया। जब गर्म किया बच्चों तो जल और क्लोरोफॉर्म की दो सतह मिल गए, ठीक है, जिसे हम पृथक्कारी कीप की सहायता से अलग कर लेते हैं। फिर इसे NaOH विलयन में मिलाते हैं, जल से धोते हैं, CaCl2 से सुखाते हैं और इसका आसवन करके शुद्ध क्लोरोफॉर्म प्राप्त कर लेते हैं। तो कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए, उम्मीद करता हूं चीजें क्लियर है बच्चों। और आप लोग कहोगे कि सर हमें एसीटोन का भी बताइए, तो एसीटोन भी मिलाकर हम बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। उसमें तीन ही स्टेप है, तीन स्टेप में कंप्लीट हो जाता है। कहो तो इसी लेक्चर में बता देते हैं, सर बता दीजिए तो और आसान रहेगा, है ना। जैसे सबसे पहले तो आप सबको पता है कि भाई साहब यहाँ पे थोड़ा सा देखिएगा, पहला स्टेप तो आप लोगों को पता है कि हमने लिया ब्लीचिंग पाउडर CaOCl2 और पानी मिला दिया बच्चों, और जब पानी मिला दिया तो सिंपल तरीके से ये आपका हो गया CaOH का होल ट्वाइस और C plus Cl2 अलग हो गया, क्लोरीन अलग हो गया। यहाँ पे प्लस सी एल टू है, ठीक है, ये तो कंफ्यूज हो जाओ सब जुड़ा हुआ है, नहीं, प्लस सी एल टू है बच्चों, ये सी एल टू अलग है, ओके।
फिर से करा दो सर, नहीं तो कंफ्यूज हो जाएंगे बच्चे। भाई देखो C A O C L two है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड है, एच टू ओ है, तो ये भाई साहब एच टू ओ टूटकर ओ एच बनाता है, तो सी ए ओ एच का होल ट्वाइस हो जाएगा, प्लस का बच्चों सी एल टू अलग हो जाएगा। ये पहला स्टेप हो गया। दूसरे स्टेप में हमने लिया acetone, C H three C O C H three, ये होता है एसीटोन, और यही क्लोरीन पूरा खेल का तमाचा बनाता है भाई साहब, ठीक है। तो तमंचे पे डिस्को, ये हाइड्रोजन तीन निकलेगा तो तीन क्लोरीन जोड़ना पड़ेगा, तो यहां पर हो जाएगा C C L three C O C H three और तीन एच सी एल बाहर हो गया। बस इतना सिंपल है, इतने में ही काम हो जाएगा, क्योंकि भाई साहब तीसरे स्टेप में कितना सिंपल रिएक्शन होगा, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस है बच्चों, और यहां पर आप इसका दो भाग ले लो, इसका दो भाग कैसे, C C L three C O C H three C C L three C O C H three. अब बच्चों बस एच और ये एच जुड़ जाते हैं, खत्म, tata bye bye. C H C L three दो भाग बन गया, खत्म बाबू, टाटा बाय बाय बन गया ना यार, कोई दिक्कत नहीं है। अब सर ये क्या होगा, तो कैल्शियम कर दो और ये ऑक्सीजन है ये आपका, तो ओ ओ यहाँ पे क्या बचा सी सी एच थ्री, ये कर दिया अपन ने, यहाँ भी ओ ओ सी सी एच थ्री, खत्म। ये एसीटोन बनाए भैया, तो दो मिनट में ये भी हो गया। ये कैल्शियम एसीटेट है, वहां पे कैल्शियम फॉर्मेट बन रहा था, कैल्शियम एसीटेट। बताओ किस बच्चे से नहीं बनेगा यार, सिंपल है बहुत ही, ये तो तीन ही प्रक्रिया हो जाए, लेकिन कोई यदि एसीटोन से पूछ दे तो बनना चाहिए। बाकी आगे चलकर यदि क्वेश्चन आएंगे, रिवीजन कराएंगे। चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बच्चों, नोट्स लेना है तो ले ही लेना ताकि प्रॉपर तैयारी आपकी हो सके। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।